घलो फ्रेइन स्वावगत है आपका मेरे चैनल लिवती की चैनल में तो आज चमल नाने वाले हैं एक बहुत ही इजी रैसिपी अन्यन लें हैं लिए हैं और इसको इस तरह चल्व में खाट लिया है इसको ध्यान रखेगा इसको सादा बतला नहीं करते हैं इसको मोटा मोटा ही काट नहीं ताकि हुआ है अच्छे बन पाए अनुनिक्स बिनाने के लिए मैंने दिया है ऐक कभ नमोटे करने कल्टों हमार तंहें अलश तर रह समय अलख लोड़ा है बस्तों वालक पाओ्डर है आधा है जिससे चीस में अच्छा सा टेस्ट आता है हम इसको Stack करना है, अच्छे से अच्छे से मिस्करना है तो कि इसका सारा फ्लेवर आपस में मिल में जाए अब हम इसके सबस्सें ठोल हम फैनी करके इसको देलें के बिद्शंуса मिला ल će एक अच्छा सा घूल बना के त्यार करने लिए जिसमें लिए हमारा ब्रेट करब एजी ली शिपक जाए हमारा मेशन मन के त्यार हो चुका है अब हम इसमें धीरे धीरे एक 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 आपिन लेके इसको इसी तरह अलत पैलिट कर लेना है सारे अले वीज को आपको इसी तरह पैले मेशन में डालना है कि उसके बाद ब्रेट क्रम में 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 करना है लेखे किस तरह मैं तरह करना है इसी तरह सारे अले वीज को पैले मेशन में डिक करेंगी उसके बाद ब्रेट क्रम में में मे सारी आर्में लिंस्पन के तयार हो चुके हैं अब हमें एक पैंड में तील गरम करेंगे तील को ज्यादा गरम नहीं करना है दखना है सारवे डला लिख रती चुरावी मीरियम ही रखना है इसको जादा और उपसक देगोऊधर लगया करना है किनारा नहें इसको बत users को सब्सक्राать गरम अ hebbenרכ श्यासे लिख सब्सक्राशन है तो यह जल जाएका तो इस पख्याने के लिए अच्छा नहीं लगीगा देखे यह जब उस तरह प्राउन होने रख जाए तरह इसको निकाल लेंगे देखी रहे इसको जादा नगे पकाने में ध्यान रखेगा उस्पर एक या दो मिलट ही पकाएं दीन में आज पर इसको दीरे दीरे हम ऐसे ही बारी-बारी साथी आन्य मिल्स को इस तरह थे इसको बारी साथी वारी लिए अच पर तरह सबस्क्राइब कर देने और साथ ही लाए लेल आइकन को प्रेस के दिलन ताकि आप लोग के पास नहीं साथे वीडियों के नटिक्वेशन पहुंच जाए और आप नहीं देख पाएं लिए निसे अनुमिय तेहर हुएं देखने में भी बहुत लुबान सुन्दे लग रहे हैं और खाने में बहुत जादा पेस्टी बूले लाग है आप भी इस लिए से की पक्राइब हुजेगा क्योंकि यह बहुत ज़ल्दी बनती है तो बहुत लिए क्रिस्टी लगते हैं में बहुत ज़्यादा क्रिस्टी होती है तो गैस